आप सभी सिर और सिरनियों का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel study trick पर। हम इस वीडियो में बात करेंगे प्रोविजनल आंसर की, फाइनल आंसर की, रिजल्ट और साथ ही साथ कट ऑफ के बारे में कि आपका कट ऑफ कितना जाएगा। इन सभी चीज़ों के बारे में हम वन टू वन करके सबके बारे में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को तनिक भी स्किप न कीजिएगा, अंत तक वॉच कीजिएगा। जो लेटेस्ट नोटिस आया है UPSI की तरफ से उसके बारे में भी हम बातें करेंगे। तो चलिए हम बढ़ते हैं आगे। उससे पहले आप लोगों से एक प्यारा सा रिक्वेस्ट है, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पर UPSI से रिलेटेड पल पल का अपडेट मिलेगा। तो चलिए हम बढ़ते हैं आगे और आपको हम बताते हैं कि क्या-क्या आपका कट ऑफ कितना जाएगा। तो सबसे पहले आप देख लीजिए, यह न्यूज़ 18 का खबर है। यहाँ पर यूपी पुलिस एसआई से संबंधित एक लेटेस्ट अपडेट को यहाँ पर जारी किया गया है। यहाँ हम आपको बता दें कि UPSI का परीक्षा तीन चरणों में आप संपन्न हुआ था। आपको ज्ञात हो तो यहाँ पर तीन चरण में UPSI का परीक्षा हुआ था। यह 1 अप्रैल से 15 जून 2021 के बीच में हुआ था आपका UPSI का परीक्षा। इसमें टोटल 15 लाख छात्र हिस्सा लिए थे। अब हम चलिए आगे आपको बताते हैं कि यहाँ पर आपका तीन शिफ्ट में भी परीक्षा का आयोजन किया गया था। और देखिए, पहला चरण यहाँ पर 12 से 17 नवंबर, दूसरा चरण 20 से 25 नवंबर और तीसरा चरण 27 से 2 दिसंबर तक आयोजित किया गया था। अब चलिए हम आपको बताते हैं कि आपका कट ऑफ कितना रहने वाला है, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो आपका UPSI का कट ऑफ जरा सा स्किप ना कीजिएगा, क्योंकि ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। पूरे वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर UPSI का कट ऑफ कैसे रहने वाला है। तो यहाँ पर जनरल की बात करें तो इनका कट ऑफ दो सौ पंचानवे से लेकर 300 के मध्य में जाने वाला है। और बात करें एससी की तो 275 से 280 पर जाएगा। और ओबीसी की यहाँ बात करें तो 290 से दो सौ पंचानवे के बीच में रहने वाला है। और हम बात कर लेते हैं एसटी का तो 255 से लेकर 260 के मध्य में रहेगा और एक सर्विसमैन का 280 से 285 के बीच में। वहीं हम अगर बात करें यहाँ पर UPSI फीमेल का कट ऑफ कितना जाएगा तो यहाँ पर जनरल का 200 से लेकर दो सौ पैंसठ के मध्य में जाने की संभावना है। और हम बात करें यहाँ पर एससी की तो 240 से 245 के बीच में रहने वाला है। एसटी की बात करें तो 220 से 225 के बीच में जाएगा। और ओबीसी की बात करें तो 255 से लेकर 260 के बीच में जाएगा। और यहाँ पर एक सर्विसमैन की 230 से 235 के बीच में। यह तो हुई आपकी कट ऑफ से रिलेटेड सवाल। अब चलिए जान लेते हैं कि आपका प्रोविजनल आंसर की कब जारी किया जाएगा। तो इसकी जारी होने की संभावना यह व्यक्त की जा रही है कि आपका 10 दिसंबर को जारी हो जाएगा प्रोविजनल आंसर की, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है। और उसके बाद 2 से 3 दिन लगेगा, आप लोगों का जो भी डाउट हो उसको सोल्यूशन करने में लगेगा। कोई भी अगर आपके पास प्रश्न हो तो उसका सोल्यूशन भी हो सकता है, 2 से 3 दिन का समय मिलेगा उसके लिए। और आपका रिजल्ट जो है फाइनल वो आएगा 26 दिसंबर को पब्लिश कर दिया जाएगा। तो 26 दिसंबर का आपका रिजल्ट पब्लिश कर दिया जाएगा। तो जितना हो सके इसे व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप में शेयर जरूर कर दीजिए ताकि अन्य छात्र को भी ये जानकारी हो सके। और आपसे एक प्यारा सा रिक्वेस्ट रहेगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर रख लीजिएगा।